हेलो दोस्तों, Welcome to Tradeway Chauda तो सेभी का जो नया circular आया है Option Seller काफी लोग परहसान हो रहे हैं बार-बार मेरे को खोल आ रहे हैं मेसेज हा रहे हैं कि भाई हमारा iron fly हो गया butterfly हो गया, calendar जो spread हम बना रहें वो सब strategy हमारा नहीं चलने वाला है तो हम लोग कैसे पेसा कमाएंगे तो option seller तो बरबाद होंगे यसा आप बोल रहे तो मैं आपको clear वो इसमें बताना चाहता हूँ कि कुछ फरक नहीं पड़ेगा दोस्तो जो हम spread calendar कर रहे है वो वेसे ही करेंगे और वेसे ही चलेगा यसा कहाई पे rule के अंदर नहीं लिखा है दोस्तो मैं अभी आपको explain कर रहा हूँ चलो यह second वाला rule है मैंने अच्छे से research कर लिया है analysis कर लिया है जान लिया है NAC के बारे में सब कुछ जान लिया अभी मैं आपको यह rule के अंदर जो लिखा है calendar spread treatment on expiry day यह word के अंदर ध्यान दीजिए on expiry day इसका meaning मैं अभी आपको समझा देता हूँ बाकी यह सब rule मैंने अच्छे से आपको already explain किया है यह video जरूर देखना हो मैंने यहाँ पे सब rule के बारे में explain कर दिया है तो एक बार यह video देख लेना बस यहाँ पे मैं अभी option seller को कहाँ पे problem हो रहा है था कि हमारा calendar spread के अंदर क्या होने वाला है वो strategy के वो सब मैं आपको clear समझा दूँगा अच्छा वे में एक बार यह video देख लेना हो का बाकी सब rule यहाँ पे मैंने सब कुछ explain कर दिया है अभी calendar वाला rule है वो यहाँ पे मैं अभी वापस एक बार अच्छे से समझा दूँगा यहाँ पे क्या लिखा है expiry day यह word को आप धियान से सुनिए चलो अभी explain करता हूँ आपको spread क्या होता है calendar spread ratio spread जो भी आप बोलो iron fly हो गया butterfly हो गया काफी सारी strategy जो profitable strategy option seller उससे पैसा कमा रहा है 2-4-5 percentage कमा रहा है तो कोई दिकत नहीं वैसा ही करो आप कुछ rule के अंदर नहीं आया या इसा नहीं कर सकते चलो spread क्या होता है कि हम कैसे करते थे यह इस expiry this expiry का हम क्या करते एक लोट लोग जनरल यह इस्टेट लगी वो थी option seller की तो उसमें तो कुछ फरक नहीं पड़ेगा next week वाला buy करने देगा आपको tension नहीं लेना है आपको spread बनाने देगा same position भी चलेगी आपकी कुछ चेंज नहीं है strategy जैसे करते हैं वैसे ही हमें करनी है simple यहाँ पर rule apply कब होगा यह rule apply सिर्फ for सिर्फ on expiry day simple मिसके हम क्या करते हैं यहाँ पर Friday को generally entry बनाते हैं expiry day के बाद हम entry बनाते हैं यह spread बनाते हैं तो वैसे ही बना लो आप कोई दिक्कत नहीं है वैसे ही बना लो दो lot buy कर लो तीन lot sell कर लो इस expiry का जो भी करना है हो next expiry का एक lot buy जो भी करना है वैसे ही करो और margin भी आपका same लगेगा rule के बाद जो भी है same लगेगा कुछ फरक नहीं है problem कहाँ पर आएगा last पर last मिसके जहाँ पर expiry यह जो expiry sale किया है उसकी expiry दिन आज है आपको लगे मिसके इसकी expiry आज आई है तो आपको क्या होगा तो यह जो आपने buy किया है margin कम करने के लिए जो margin का benefit मिला है आपको simple तो वो benefit सिर्फ और सिर्फ expiry दिन के अंदर नहीं मिलेगा बाकी तो सब दिन मिलेगा Monday, Tuesday, Wednesday सिर्फ Wednesday को expiry है तो सिर्फ और सिर्फ Wednesday के दिन आपको यह जो benefit है margin का वो नहीं मिलने वाला है बाकी Monday, Tuesday आपका जितना margin लगा 50,000 में चलो यह strategy बनी तो 50,000 लगेगा बस आपको जैसा ही expiry दिन आएगा तो यह दोनों straddle की तरह work करेगा इसका कोई benefit नहीं मिलेगा पोजिशन तो चलेगी यह buy किया है वो profit loss तो होगा आपका बस यह margin आपको extra लखना पड़ेगा सिर्फ और सिर्फ expiry के दिन जो दो लोट का जितना margin होगा आपका straddle, strangle जो हो जाएगा ना उसका जो margin benefit मिल रहा था next expiry करके उसका बस आपको नहीं मिलेगा समझे मेरा भाई चलो अभी नहीं समझ में आ रहा तो कोई tension नहीं लो मैं आपको graph में ले जा के आपको अच्छे से explain करता हूँ ताकि आपको पता चले चलो चलो दोस्तो example के लिए चलो मैं आपको यहाँ पे मैंने calendar बनाए ओके spread जो भी आपको बोलना है आपकी जो भी strategy है सिंपल जो चलो यह हम इने कर लिए क्या किया है मैंने इस विक्का ओके यह विक्का मैंने देखिए यहाँ पे देखवा दो लोट सेल किया और next expiry का मैंने buy किया है ओके तो यह हमने already rule के बाद भी apply होगा तब भी करने देगा कोई दिक्कत नहीं होगी same वेसे की वेसे ही position आपको बनाने देगा rule के अंदर कहीं नहीं लिखा ऐसा नहीं बनाने देगे बस changes किया आएगा वो मैं बता रहा हूँ आपको देखिए simple देखिए जनरल हम Friday को expiry के बाद हम यह strategy बनाते है weekly होगई, monthly होगई, spread जितना भी spread है वो सब ऐसे ही बनाते थे simple बनाएंगे ठीक है कोई दिक्कत नहीं है simple बस लागू कहां पे होने वाला है यह rule जब यह expire होने वाला है यह कब expire होगा 25 तारी को expire होगा इसकी expiry जो share leg है हमारी expiry वो venus देखको चलो expiry होगी या जो भी expiry दे है तब आपको क्या होगा यह benefit जो मिल रहा है आपको benefit अभी क्या मिल अभी जो मेरी यह strategy एक लाख रूपे में हो जा रही है एक लाख रूपे मार्जिन मेरा लग रहा है example बता रहा हूँ पचास जार में भी हो जाती है एक लोट करेंगे तो जो भी आपकी strategy एक लाख में या पचास जार में जितना margin में हो रहा है वो expiry के दिन expiry के दिन जो इसका benefit मिल रहा है न जो next expiry का हमने buy करके जो benefit उठा लिया है margin कम करने का तो वो expiry के दिन आपको वो benefit नहीं मिलेगा बस वो rule आपको बताना चाहता है वरना तो वो spread calendar जो भी है आपका iron fly, butterfly वो करने देगा position के अंदर आपका कुछ फरक नहीं पड़ेगा जिसा ही position चलेगा वेसे ही चलने वाला है बस आपको extra margin आपको रखना पड़ेगा बस यह straddle जो है वो straddle यह sale करने में जो भी आपका margin लगा वो आपका हो जाएगी इसका जो benefit जो यहाँ पे मिल रहा है वो नहीं मिलेगा तो वो अभी video को channel को अपना subscribe कर लिजी इसका में solution आपको आगे आगे जब rule आएगा तब में live trade करके example के साथ मैं आपको बताऊँगा जो जो option seller है जो भी ऐसा state दी कर रहे वो सब अभी के अभी subscribe कर लिजीए यह rule के अंदर में सब कुछ search कर लिए tension वाली कोई बात नहीं हमें कुछ फरक नहीं पड़ेगा option seller को कुछ फरक नहीं पड़ेगा मैं बता रहा हूँ ना आपको कोई tension नहीं simple वो तब मैं आपको live करके भी दिखाऊँ tension नहीं अभी उसमें change हम क्या करेंगे बाद में जाके तो यह next expiry वाला है उसको convert करेंगे इस expiry पे हम convert कर देंगे उससे benefit लेके निकल जाएंगे और यह लागू rule पढ़ने वाला है simple expiry के दिन ही लागू होने वाला है बाकी Monday आज Friday entry बना है तो उतना ही मार्दिन लगेगा Monday Tuesday जब expiry आई Wednesday को चलो अभी तो expiry है तो expiry आई Wednesday को तब यहाँ पे मार्दिन थोड़ा सा आपको ज्यादा रखना पड़ेगा इतना मार्दिन इस से थोड़ा सा ज्यादा इसका benefit नहीं मिलेगा इसका benefit तो कितना मार्दिन लखना पड़ेगा almost पचास अजार ज्यादा margin रखना पड़ेगा जो 80,000 ज्यादा आपको लगेगा बस वो आपका fund के अंदर रखना है और कुछ नहीं है इतना margin आपको pending पे चला जाएगा अपना थोड़ा सा extra पेसा रखना पड़ेगा बस वो है रूल बाकी margin कम करने के लिए मैंने बताए ना कि इस expiry कम बाई कर लेंगे वापस तो वापस margin दिन कम हो जाएगा simple ये rule इतना ही है कुछ complicated नहीं करना आपको डरने की कोई बात नहीं है ये rule के अंदर simple clear लिखा है कि सिर्फ और सिर्फ expiry day के दिन ही बस ये होगा तो Monday, Tuesday, Wednesday जब आप कर रहे हैं वैसे ही करो आप जो भी आपनी strategy ये वैसे ही चलेगी कुछ फरक नहीं पड़ेगा option seller को बस थोड़ा सा पेसा ज्यादा लगने वाला है option seller को बस और ज्यादा नहीं थोड़ा बहुत ज्यादा और कुछ नहीं है मेरे भाई बाकी ये rule लागू पड़ेगा न तो मैं आपके साथ अच्छे से साथ में करके भी दिखाऊंगा attention वाली कोई बात नहीं डरो मत फाल्तु मैं यार डर रहे आप option seller जो भी कर रहे हो का वो बोल रहे के भाई 3-4 परसनेज में महीन एका कमा रहा था अब ये strategy सब नहीं चलेगी तो मैं क्या करूंगा कुछ का भाई डरो मत यार वो चलेगी strategy है एक साल दो साल पांच साल जितना ओके ये rule एसा कभी भी rule नहीं आएगा attention मतलो का आएगा तो देख लेंगे बाकी कोई tension वाली बात नहीं है इसे rule इतना ही बताना चाहता है बस और कुछ नहीं है बिंदास अपनी जो भी strategy है वो चलने वाली है जैसे चल रही वेसे ही बस थोड़ा सा extra margin लगे गया और कुछ नहीं है rule के अंदर चलो दोस्तो बाकी मैंने next video भी बना ये सब rule के बारे में detail तो वो सब थोड़ा सा देख लेना ओके दोस्तो चलो वीडियो अच्छा लगे है तो लाइक और सब्सक्राइब कर लिजिए मेरे भाई बाकी कोई वी डाउट है कोई question है तो बिंदास मेरे को टेलिग्राम चेनल पर message कर देना टेलिग्राम चेनल अपना join कर लेना free है ओके दोस्तो